Hello friends, good morning. तो अभी मैं सो के उठ गई हूँ और अभी टाइम हो रहा है सुबह का साढ़े छः और आज मुझे बहुत सारा कपड़ा धोना है, इस वजह से मैं थोड़ा जल्दी उठी हूँ आधे घंटे पहले, नहीं तो मैं अक्सर साढ़े सात, सात बजे के आसपास उठती हूँ। तो और होता क्या है कि सुबह छः से नौ बजे तक ही पानी रहता है, आता है नल से, इस वजह से मुझे कपड़ा भी ज़्यादा धोना है। तो मैंने सोचा कि जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी मैं स्टार्ट करूँ कपड़ा धोना। और धूप भी अच्छा था तो और कपड़ा भी बहुत ज़्यादा था, तो जितना जल्दी सूखेगा उसके हिसाब से मैं कपड़ा सुखाते जाऊँगी ऐसे करके। तो मैं उठते ही फ्रेश भी नहीं हुई हूँ और सबसे पहले मैं यहाँ पे वॉशिंग मशीन बाहर निकाली। मैं ना वॉशिंग मशीन बाहर रात से ही निकाल दी थी कि सुबह निकालने में थोड़ा सा दिक्कत ना हो ऐसे करके, क्योंकि मैं जो सीढ़ी है उसके जस्ट नीचे स्पेस है वहीं पे मैं रखे रहती हूँ, इस वजह से उसको निकालने में थोड़ा सा दिक्कत होता है। तो मैं रात में ही निकलवा के हस्बैंड से बोल के निकलवा दी थी। तो मैं वॉशिंग मशीन बाहर निकाल दी हूँ और यहाँ पे मैं पानी भर लेती हूँ। एक एक बाल्टी कर करके मैं मशीन में डालते जाऊँगी। तो चादर वगैरह जो भी है, दो तीन चादर निकला। और देखिए यहाँ पे मैं एक बाल्टी और एक टब कपड़ा डुबा के रख दी थी। मेरे को जो कपड़ा धोना है, जैसे पर्दा है और सोफ़ा कवर है, इन सब थोड़ा थोड़ा सा ज़्यादा गंदा हो जाता है, तो उसको ना मैं सुबह उठते ही दो बाल्टी गर्म पानी रखी थी अच्छे से, जिससे जितना भी उसका मैल हो जल्दी से निकल जाए। इस वजह से सबसे पहले मैं वो कपड़ा डुबा दी थी गर्म पानी में। उसके बाद इधर वॉशिंग मशीन में दूसरा और कपड़ा धोने का काम कर रही थी। तो जो ठंडा पानी में धोना है मुझे, उसको मैं यहाँ पे पानी डाल देती हूँ और निरमा डाल देती हूँ। उसके बाद मैं एक एक करके जो कपड़ा है उसको मैं डालते जाऊँगी। तो इसमें हस्बैंड का बहुत सारे शर्ट, पैंट, जीन्स और लोअर ये सब निकला। तो सबसे पहले मैं उसको धो दूंगी, उसको डाल दूंगी। इसमें गर्म पानी की ज़रूरत नहीं है, ये तो नॉर्मली डेली यूज़ वाला ही कपड़ा है, तो इसको गर्म पानी की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। इस वजह से सबसे पहले जो ज़्यादा गंदा नहीं हुआ है उसको मैं डाल दूँगी। उसके बाद मैं चादर डाल दूँगी। चादर भी बीच में मैं धोई थी तो वो भी ज़्यादा गंदा नहीं है, तो इसको मैं डाल देती हूँ। तो जब तक उधर गर्म पानी में मैं डुबा के रखी हूँ उसका मैल भी है निकल जाएगा। और डायरेक्ट गरम गरम पानी को वॉशिंग मशीन में डालो तो पता नहीं ख़राब हो ना जाए, इस इसका डर था। इस वजह से उसको मैं उधर ही उसका पानी मैं चेंज कर लूँगी, तब तक उसका मैल भी निकल जाएगा। तो इसको मैं नौ मिनट के लिए टाइमर सेट करके रख दी हूँ। तो जब तक हो रहा है तब तक मैं और दूसरा काम कर लेती हूँ। और हाँ, अगर मेरे चैनल में नए हो तो प्लीज़ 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 सब्सक्राइब करिएगा, बहुत मेहनत लगता है एक वीडियो बनाने के पीछे। तो फिर जब तक मशीन का कपड़ा धुल रहा है, यहाँ पे मैं ब्रश कर लूँगी। और देखिए आज स्वरा का टेडी बियर भी मैं धोने के लिए निकाल दी हूँ। मतलब घर के जितने भी कोने कोने का सामान है ना, जितने भी कपड़े हैं उन सबको मैं धोने के लिए रख दी हूँ, क्योंकि दिवाली भी पास है और साथ ही साथ सब चीज़ें धुल भी जाएगा ऐसे करके। तो ब्रश वगैरह मेरा हो गया है। उसके बाद मैं आ जाती हूँ यहाँ पे वॉशिंग मशीन से कपड़े निकालने के लिए। तो एक एक करके मैं यहाँ पे निकाल लेती हूँ। एक राउंड मेरा कपड़ा धुल चुका है क्योंकि मैं तीन से चार बार वॉशिंग मशीन को चालू करी थी क्योंकि कपड़ा भी बहुत ज़्यादा था इस वजह से। और मैं इकट्ठा करके भी रखी थी कि मैं बाद में इकट्ठा धोऊंगी ऐसे करके, क्योंकि जब बेडरूम और बाकी घर का जितना भी डीप क्लीन किए थे तो मैं उस टाइम कपड़ा बिल्कुल भी नहीं धोई थी, इकट्ठा रखूँगी ऐसे करके धोऊंगी करके। तो इस वजह से मैं आज पूरे को धोने का इरादा बनाई हूँ। तो उसके बाद मैं टब में जो गर्म पानी करके रखी थी ना, उसको मैं कम से कम दो घंटा भिगाने के बाद अब मैं मशीन में डाल दूंगी। और गर्म पानी जो है वो नॉर्मल हो गया था। साथ ही साथ मैं स्वरा का टेडी बियर को भी एक एक करके डालूंगी। उसका बहुत सारे टॉयस है टेडी बियर, तो मैं कुछ कुछ करके डालूंगी क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा वजन भी हो जाता है। तो फिर से मैं उसको टाइमर सेट करके इधर जो कपड़े धुलने के लिए रखी थी उसको मैं निकाल के रख देती हूँ। और इधर एक एक करके ब्रश कर को ब्रश की सहायता से और कुटेला की सहायता से मैं उसको धोते जाऊंगी। जो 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 छोटा कपड़ा है ना उसको मैं ब्रश से रगड़ते जाऊंगी। ऐसे ज़्यादा उतना करने की ज़रूरत नहीं रहता क्योंकि मशीन से ऑलरेडी धुला रहता है, तो भी एक एक बार मैं ब्रश से उसको साफ़ करते जाऊंगी। और देखिए उधर नल भी चालू है क्योंकि अभी टाइम वही सात साढ़े सात बजे के आसपास हो रहा है, तो नल अभी चल रहा है, फोर्स में चलता है। इस वजह से नल जब तक चल रहा है तब तक मैं फटाफट कर लेती हूँ, ऐसे करके मैं कर लूँगी मैं। तो जो जो छोटे छोटे कपड़े हैं जिसमें ज़्यादा मेहनत नहीं है उसको एक एक बार फटाफट मैं ब्रश कर उसमें मारते जाऊंगी और इसको धोते जाऊंगी। साथ ही साथ ये मेरा काम जल्दी हो जाएगा। और अभी मैं घर का काम कुछ भी नहीं करी हूँ, किचन का काम कुछ भी नहीं करी हूँ, तो फिर जितना जल्दी हो सके कपड़ा सूख भी जाएगा, ऐसे करके मैं कपड़े पे ही ज़्यादा ही ध्यान दी हूँ। तो फिर देखिए मैं एक एक पानी इसको धो देती हूँ और उसके बाद मैं जो बड़ा कपड़ा है ना उसको मैं टब के पानी से धोऊंगी और जो छोटा कपड़ा है उसको मैं बाल्टी के पानी से धोऊंगी। तो चादर वगैरह सबको एक एक करके मैं धोते जा रही हूँ। और देखिए नल अच्छे से फोर्स भी चल रहा है, मतलब छः से आठ बजे बताई थी ना, छः से आठ अच्छा चलता है, आठ आठ से नौ एक घंटा जो रहता है वो बहुत ही स्लो चलता है। इस वजह से मैं जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी कपड़े को धो रही हूँ। उसके बाद मैं आ जाती हूँ छत पे कपड़ा सुखाने के लिए। और देखिए धूप भी आ गया है छत पे, तो मैं एक एक करके कपड़े को सुखाते जाऊंगी। दो तीन जीन्स है उस और उसके हिसाब से मैं सुखा दूंगी, जिधर धूप सबसे ज़्यादा आएगा उधर। और देखिए चादर को भी मैं सुखाने के लिए रख देती हूँ। धूप इतना तेज़ है कि दो तीन घंटे में सब कपड़े आराम से सूख जाएगा।
उसके बाद छत में कपड़ा सुखाने के बाद मेरे हस्बैंड यहाँ पे नाश्ता बना के रेडी कर लिए थे, तो वो बनाए थे पोहा, जो फटाफट बनकर रेडी हो जाता है। तो उनको ज़्यादातर ज़्यादा नाश्ता बनाने नहीं आता, जो बहुत ही इजी हो और जल्दी बन जाए वही उनको आता है, तो वो बना दिए थे पोहा। तो फिर नाश्ता करने के बाद अब मैं फिर से कपड़ों का साफ़ सफाई में लग जाती हूँ। तो देखिए यहाँ पे स्वरा का टेडी बियर को मैं धोने रख दी थी और मस्त धुल भी गया है। हाथ से धोने से बेटर है कि इसको मशीन में डाल दो और धुल जाता है। थोड़ा सा और ब्रश और ब्रश में उसको साफ कर दो तो आराम से धुल जाता है, झंझट ही नहीं रहता है। तो यहाँ पर मैं बेडशीट है उसको मैं धो लेती हूँ और उसके बाद स्वरा का ये फेवरेट चादर है उसको भी मैं धो लेती हूँ। ये स्वरा क्या है, किसी को भी अपना ये चादर शेयर नहीं करती है, सिर्फ सिर्फ वही ओढ़ेगी, यहाँ तक मम्मा और पापा को भी नहीं देती, किसी और की बात ही अलग है। तो फिर स्वरा का चादर भी धुल जाता है और स्वरा का टेडी बियर को मैं कुटेले से कूट रही हूँ <laughs> क्योंकि वो भी गंदा हो गया था, बीच में उसको धोई नहीं थी। उसके बाद हमारे छत में इतने स्पेस नहीं था, पूरे कपड़े इतने ज़्यादा हो गए थे ना कि मेरे को आ, सामने वाले आंटी के यहाँ से भी आ, कपड़ा सुखाने के लिए जाना पड़ा, क्योंकि उसके यहाँ तेज़ धूप भी अच्छे से तेज़ आ रहा था और सामने ही पड़ता है उसके यहाँ का, तो धूप बहुत ही अच्छा आ रहा था। तो मैं मैंने सोचा जो बड़े बड़े जो बेडशीट है, चादर है, उन सबको मैं सुखा दूंगी तो जल्दी भी सूख जाएगा, ऐसे करके। तो सर और मैं आंटी के यहाँ गए हैं और उसके यहाँ भी मैं कपड़ों को सुखा दूंगी, चादर बेडशीट ये दोनों को, तो आराम से सूख भी जाएगा क्योंकि उसके यहाँ जगह खाली था तो। और साथ ही साथ देखिए जो सामने दिख रहा है ना, वहाँ भी मैंने पर्दा वगैरह सुखा दिया है, क्योंकि सामान क्योंकि कपड़ा इतना ज़्यादा था कि छत में, क्योंकि छत छोटा पड़ गया था, बहुत सारा कपड़ा धो दी थी, तो मैंने आउट साइड वालों के यहाँ सबके यहाँ कपड़ा सुखा देने के लिए रख दी थी। तो फ्रेंड्स अगर मेरे चैनल में नए हो तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा। तो ये रहा मेरा आज का वीडियो, कैसा लगा बताइएगा ज़रूर। अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा। मिलती हूँ एक नए वीडियो के साथ। Bye bye.